तेरे बाप की जगह है देखिए जो परसो अठाइस तारीक को हमारे बीच कुछ मिस अंडरस्टेर्णिक हो गई थी जिसके बज़ा से सोशल मेडिया ने इसको बहुत ज़ादा बड़ा ओइशू बना दिया था उस तरह का कोई भी इशू नहीं था मेरा ना किसी पालिटी से कोई ले ना देना है ना मैं किसी पालिटी का कार्य करता हूँ जो परसो मिस अंडरस्टेर्णिक हो गई थी तो मंड़ी का एक मैन गेट है जहां पर हमारे किसान इसके रिए राकेश डगैच जी आया थे ना मुझको मालूम था कि मंड़ी में लड़ता हूँ, मैं उसके वाद एक बपारी हूँ, जिस करण हमारे वीच मिस अंडरस्टेर्णिंग हो गई थी, तो शायद वो एक बहुत बड़ा इशूस बना दिया था, बाप बेटे की भी घर में लड़ाई होती है, तो उस चीज़ के लिए मीडिया को इतना बड़ा हैं, हम आज भी बोलते हैं, अगर कभी भी हिमाचल में उनका आना तैह हुआ, तो मैं रूबरू मेडिया के सामने और सब के सामने ये बोल रहा हूँ, कि मैं उनका वहव्यों स्वागत करूंगा, हम भी किसान हित के लिए है, और ना हमारे कुश तरह की किसी ने जानकारी द रहें उन्होंने भी मुझे आगे कैसे बोला कि तेरे बापका है मेश थोड़ा कुछ fewजन था कुछ मेरा बपार में प्रावल्म चल रही थी थो मेरा बपार नहीं हो पा रहा था उन present थोड़ा मेरे बपार में भी प्रावलम आ रही थी तो जो ये बहुत बड़ा इशूस बनाया उसके लिए इतना बड़ा कोई इशूस नहीं है बाकी हमारा उनके लिए हर पल साथ है सही हो गए जब भी उनको आना होगा ही मचल में तो हम उनके वब्यास वागत के लिए त्यार है जिसमें एक छोटा सा मेडिया ने उच्छाल के या कुछी ट्रांसपोर्ट का इशूस बनाया था वो मेरे आज से नहीं आज से आज से आज दस सल पुराने रिलेशन है हमारा भाई भाई चारा है वो वापस में हमारी तूतू में होती रहती है उसका कोई भी बड़ा इतना इशूस नहीं है आज भी हम लोग एक ठाली में खाना खाते हैं साथ रहते हैं इसका कोई बड़ा इशूस नहीं है इसलिए अगर राकेश डिकेट के हिट को ठेस पहुची होंगी तो हम उनसे निवेदन करते हैं आप हिमा चल आओ हम आपका वब्यो स्वागत करते हैं हम हर पल आपके साथ है मैं सिधा सिधा बोलता हूगी मैं अपनी दुखान के सामने उनका स्वागत करूँगा जिस भी तरह का मुझे स्वागत करना पढ़ेगा उसके लिए मैं हर पल उनके साथ हूँ बाकी इतना बड़ा कोई इशूज नहीं है अभी थोड़ा सा बीजी हूँ मैं अपने ट्रांसपर्ट भाई के साथ उनके पास दिल्ली मिलने जाओंगा हम भी मिलेगे, हम भी सयोग करेंगे अभी थोड़ा सा बपार के करण में उलजा हुआ हूँ जिस बज़ा से उस दिन मेरे बपार में मैं भी थोड़ा डिप्रेशन में था परिशान था, मेरा माल नहीं भी करपा रहा था मंडी में माल विख चुका था वो क्या बोलते मंडी गेट पे गारिया लगी थी